डॉक्टर से सवाल की सीरीज़ में एक नेक्स्ट सवाल हम ले रहे ले रहे हैं कि स्पर्म को रोकने से क्या कोई बीमारी होती है? आंसर इज़ कम्प्लीटली यस और स्पर्म के रोकने से आपको बीमारी हो सकती है और स्पर्म को रोकना बिल्कुल नॉर्मल नहीं है, नेचुरल नहीं है। ये जो आपकी फिजियोलॉजी है, जो शरीर विज्ञान है, जो नेचर है, उसके बिल्कुल अगेंस्ट काम होगा और स्पर्म को कभी रोकने की कोई आवश्यकता नहीं है। आ, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि भाई आप ब्रह्मचर्य का पालन करिए, स्पर्म को वेस्ट मत करिए तो आप बहुत शक्तिशाली हो जाएंगे। अक्रॉस द सोशल मीडिया आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई मैंने पाँच साल से हैंड प्रैक्टिस नहीं की, थ्री ईयर से हैंड प्रैक्टिस नहीं की और मैं स्पर्म को वेस्ट नहीं करता, मैंने स्पर्म को अपने अंदर ही यूटिलाइट यूटिलिटी है उसकी, स्पर्म एनर्जी को मैंने यूज़ कर लिया तो मेरे मसल्स बहुत पावरफुल हो गए या मेंटली मैं स्ट्रांग हो गया, मतलब एक्स वाई जेड लॉजिक वो देते हैं आपको। लेकिन ये नॉन साइंटिफिक हैं, बिल्कुल इर्रेलेवेंट हैं और ये बिल्कुल एक बाहियात गंवारपन है। इससे आपको बचने की आवश्यकता है। सोशल मीडिया पे आपको इस तरह के video, क्योंकि बहुत अट्रैक्टिव लगते हैं इस तरह के video लोगों को, कि एक ऐसी बात जो कि नॉर्मली आपने नहीं सुनी होती, ऐसी ऐसी चीज़ जो नॉर्मली नहीं होती, 90% चांसेस होते हैं कि वो एबनॉर्मली होती है, नॉन साइंटिफिक होती है। केवल उसमें एक सेंसिटाइज करने वाली बात होती है, आपकी अटेंशन लेने वाली बात होती है। उन लोगों का काम केवल सोशल मीडिया पे अपने video को viral करना है, आ, टाइम चाहिए उन्हें, पैसा चाहिए और कुछ नहीं है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। इसीलिए वो आपको साइंटिफिक राइट नॉलेज नहीं देंगे, क्योंकि साइंटिफिक राइट नॉलेज वाले जो video बहुत सारे लोग वो video नहीं देखते। तो सबसे पहली बात है कि आप इस नेचर को पकड़िए, नेचर को समझिए। स्पर्म का बनना और डिस्ट्रॉय होना एक प्रक्रिया है जो कि जीवन भर चलती रहेगी। 28 डेज़ में एक फीमेल के अंदर जैसे मेंस्ट्रुअल साइकिल आती है, ऐसे ही एक आदमी के अंदर 72 आवर्स में स्पर्म का प्रोडक्शन होता है और 72 आवर्स के बाद वो स्पर्म फिर आपके डिस्ट्रॉय भी हो जाते हैं। तो स्पर्म का बनना, स्पर्म का डेड होना और डिस्ट्रॉय होना, ये एक प्रक्रिया है जो होल लाइफ चलती रहती है, कम या ज़्यादा। अब दूसरी बात आती है कि <clears throat> देखो, अब तीन प्रक्रियाएं हैं। यदि स्पर्म का प्रोडक्शन हो रहा है आपके बॉडी के अंदर तो इसका मतलब है कि टेस्टोस्टेरोन यानी कि जो आपके मेल हार्मोन्स हैं जो कि रिप्रोडक्शन में रोल प्ले करते हैं, उनका सिक्रीशन है प्रॉपर, और यदि प्रॉपर सिक्रीशन बॉडी में है, वो हार्मोन्स बन रहे हैं, तो स्पर्म भी बनेगा। और स्पर्म बनेगा तो उसके तीन रास्ते हैं, या तो आप हैंड प्रैक्टिस कर लें तो निकल जाएगा, या फिर आपको नाइट फॉल आए तो निकल जाएगा, या आप सेक्स कर लें। पर मेरा मानना ये है कि मैं इस लॉजिक के बिल्कुल अगेंस्ट हूँ कि भाई आप हैंड प्रैक्टिस करिए, क्योंकि भाई कपड़े ख़राब होते हैं, एक्स वाई जेड रीज़न होता है।
आ, देखो कुछ टाइम के बाद बहुत सारे लोग बोलने लगेंगे कि भाई आप यूरिन को भी मत निकलने दीजिए, क्योंकि यूरिन पास करने के लिए आपको जाना पड़ता है, फिर हाथ धोने पड़ते हैं, क्लीनिंग करनी पड़ती है, तो यूरिन को भी फिर आप अपने से ही खुद से ही निकालना शुरू कर दीजिए। तो मेरा मानना है कि जैसे यूरिन एक नेचुरल निकलने की प्रक्रिया है, नेचर ने बनाई है, वैसे ही स्पर्म की नेचुरली बाहर निकलने की प्रक्रिया है, जिसको हम नाइटफॉल कहते हैं या ड्यूरिंग द सेक्स। दो तरीके से मैं स्पर्म के बाहर निकलने को नेचुरल मानता हूँ, एक नाइटफॉल की प्रक्रिया और एक सेक्स की प्रक्रिया। सेक्स की भी वो प्रक्रिया कि जिसमें आपका शरीर और दिमाग सेक्स के लिए तैयार है, दो पार्टनर, और तब वो स्पर्म निकलता है। अदरवाइज़ ये अब बात आती है कि भाई मैस्टरबेशन यदि लिमिट में किया जाए तो ठीक नहीं है। हाँ बिल्कुल, ये बात बिल्कुल ठीक है कि यदि आप मैस्टरबेट करते हैं और तीन दिन में एक बार आप मैस्टरबेट करें तो ये बिल्कुल हेल्दी प्रैक्टिस है, ये बिल्कुल नॉर्मल प्रैक्टिस है, इससे ना कुछ फ़ायदा होगा ना नुकसान होगा और आपके कपड़े भी ख़राब नहीं होंगे। बट कोई भी फीलिंग जो लस्ट है, यानी कि मैस्टरबेशन एक फीलिंग है, जैसे कि हम सिगरेट पीते हैं या हम बियर पीते हैं या हम शराब पीते हैं या फिर कोई और दूसरा हम नशा करते हैं, तो मैस्टरबेशन भी एक सडेशन है, एक लस्ट है। जब हम मैस्टरबेट करते हैं तो हमारे बॉडी के अंदर इंटरनली कुछ और भी बायोकेमिकल लाइक डोपामाइन, ये भी सब कुछ बदलता है और कुछ समय के बाद देखते हैं कि हमें मैस्टरबेशन की लत पड़ गई होती है। यानी कि यदि हम मैस्टरबेट करते हैं तो कोई भी आदत, वो मैस्टरबेशन की हो, स्मोकिंग की हो, अल्कोहल की हो या कोई भी आदत हो, फिफ्टी परसेंट लोग उसके आदी हो जाते हैं और फिर कहीं ना कहीं वो एडिक्शन और डिप्रेशन और ऑब्सेस हो जाते हैं उस चीज़ को लेके, और वो एक बहुत बड़ी बीमारी का कारण है। तो मेरा मानना ये है कि ये जो आजकल एक बहुत आ, सारी बहुत सारे मोटिवेटर, बहुत सारे डॉक्टर्स, बहुत सारे लोग ये बहुत सारी बातें करते हैं कि मैस्टरबेट करना आ, कोई बुराई नहीं है, ये नॉर्मल सी प्रक्रिया है। लेकिन कौन गारंटी लेता है कि मैस्टरबेट जो इंसान कर रहा है वो उसका एडिक्ट नहीं होगा और आने वाले कल में उसकी लाइफ ख़राब नहीं होगी, उसकी वजह से उसकी एनर्जी डिस्ट्रॉय नहीं होगी, उसका टाइम डिस्ट्रॉय नहीं होगा। देखो मैक्सिमम लोगों में ये होता है कि वो उस चीज़ के आदी हो जाते हैं और फिर वो एक आ, जो आदत है वो एक बीमारी का रूप ले लेती है, फिर उसको डील करना बड़ा मुश्किल है। तो मेरा मानना ये है कि स्पर्म का प्रोडक्शन और स्पर्म का निकलना एक नॉर्मल सी प्रक्रिया है, एक नेचुरल प्रक्रिया है, ये एक फिजियोलॉजिकल रिएक्शन है। आप इसको जैसे है वैसे रहने दें और इसके साथ जीने की और इसके साथ डील कर लें आप नॉर्मली, और बहुत ज़्यादा इसके बारे में डीपली जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। और आज तक कोई ऐसी रिसर्च नहीं है कि स्पर्म को ना निकलने से कोई आदमी सुपरमैन बन जाएगा या बहुत ज़्यादा पावरफुल बन जाएगा या बहुत ज़्यादा क्रिएटिव है या उसका बहुत ज़्यादा कंट्रोल है। ये केवल नेचर के अगेंस्ट जाने वाली बात है, ये नेचर के अगेंस्ट एबनॉर्मल काम करने वाली बात है और अपने शरीर के प्रति एक वायलेंस, एक हिंसा डेवलप करने वाली बात है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। तो इसको आप नेचुरली समझिए और नेचुरली आप अपने साथ इसके डील करिए और इसके साथ आप एक कोऑर्डिनेशन डेवलप करिए। Thank you very much and take care yourself.